दोस्तों एक बहुत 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 ही अच्छी अपडेट आ रही है, बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ रही है और देखिएगा सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली खुशखबरी आ रही है। तो आप समझ सकते हैं कि कोई भी अपडेट मिस मत करिएगा। और रात में अमेरिका से भी अपडेट आनी है, कल भी आनी है लाइव मार्केट में, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को। और कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपने मिस करी तो आपका ट्रेड मिस हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे अपडेट आ रही है, सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा आ चुका है। और आपने देखा था कि सीपीआई इन्फ्लेशन के डेटा की जब हम लोग बात कर रहे थे तो बहुत सारे एक्सपेक्टेशन थे, बहुत सारे प्रेडिक्शन थे। और अभी देखिएगा लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कशन किया था कि देखिएगा एक घटके ही आएगा, क्योंकि फूड, वेजिटेबल और एनर्जी के प्राइसेस में काफ़ी बड़ा ड्रॉप देखने को मिला है। और आप देख सकते हैं पूरा अपडेट आपको बीक्यू प्राइम देखिएगा जाके देखने को मिल जाएगा। ऑफिशियल डेटा रिलीज हो चुका है जस्ट 20 मिनट्स पहले और आप देख सकते हैं कि रिकॉर्ड लेवल का देखिएगा ड्रॉप आया है। और आरबीआई ने भी ऐसा एक्सपेक्टेशन नहीं किया होगा जिस तरीके का डेटा देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं नवंबर का सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा आ चुका है और उसने इस साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, यानी कि 12 महीने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 2021 में देखिएगा जिस लेवल पे देखने को मिल रहा था दिसंबर में, उसी लेवल पे देखने को मिल रहा है हमारा सीपीआई इन्फ्लेशन का data, which is very very good. और आप देख सकते हैं पूरी तरीके से कि सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा देखिएगा आ चुका है और वो आया है 5.88%। तो आप समझ सकते हैं कि इससे अच्छी कोई खबर नहीं हो सकती थी stock market के लिए, क्योंकि देखिएगा सीधा सीधा वन वे ड्रॉप आया है 6.77%। देखिएगा लास्ट टाइम देखने को मिल रहा था प्रिडिक्शन और एक्सपेक्टेशन जो थे वो देखिएगा ये थे कि हो सकता है 6.4 तक आ सकता है, यानी कि जो प्रिडिक्शन थे वो देखिएगा 6.4, या फिर कुछ लोगों ने प्रिडिक्शन ये भी किए थे कि ये जो डेटा है ड्रॉप भी आएगा। और काफ़ी अच्छी तरीके से जितने भी इकोनॉमिस्ट थे वो क्लेम कर रहे थे कि हो सकता है 6.1% तक का ये डेटा आ जाए, ये जो पर्टिकुलर डेटा है वो 6.1% तक का देखने को मिल जाए। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा एक्सपेक्टेशन था। और वहां पे भी देखिएगा इतना कंजर्वेटिव एक्सपेक्टेशन होने के बाद भी अगर आप देखेंगे तो डेटा उसके नीचे आया है, उससे भी कम आया है। तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। The best part about it, यानी कि जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि आपको पता है कि आरबीआई का जो पर्टिकुलर देखिएगा टॉलरेंस लेवल है, टॉलरेंस लेवल वो है 4 से 6 के बीच में, जिसने देखिएगा यहाँ पे एक्सपेक्टेशन ही नहीं की थी किसी ने कि इस पर्टिकुलर क्वार्टर में हम टॉलरेंस लेवल के नीचे आएंगे। अभी आपने देखा था आरबीआई ने लास्ट पर्टिकुलर मीटिंग में डिस्कशन किया था कि इस पर्टिकुलर December क्वार्टर में हमें ईज देखने को मिलेगा इन्फ्लेशन में और नेक्स्ट पर्टिकुलर क्वार्टर में हम टॉलरेंस लेवल के नीचे आ जाएंगे। बट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये जो डेटा देखने को मिल रहा है वो अगर आप चेकआउट करेंगे तो इसमें काफ़ी बड़ा ड्रॉप देखने को मिल रहा है। ये 5.88% यानी 6% के नीचे आ चुका है, एक साल का लो बना लिया है। इससे अच्छी अपडेट नहीं हो सकती, क्योंकि आपको पता है एनर्जी के प्राइसेस में बहुत बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला है। दूसरी बड़ी बात है, अगर आप देखेंगे तो और भी सारा डेटा आना था, आपको पता है। तो अगर आप देखेंगे तो इंडिया का जो क्यूमुलेटिव इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन अगर आप देखेंगे वो आना था, तो आप देख सकते हैं उसमें भी काफ़ी बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला है, क्योंकि आपको पता है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सारी चीज़ें इंपैक्ट कर रही होंगी। Then after that देखिएगा ये जो इन्फ्लेशन का डेटा है वो इतना ज़्यादा ईज होते हुए देखने को मिला है। तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो डाउनफॉल देखने को मिला है। यहाँ पे जो एक्चुअल देखिएगा मंथ ऑन मंथ का आउटपुट होता है मैन्युफैक्चरिंग का, उसमें भी देखिएगा काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है। इंडस्ट्रियल देखिएगा आईआईपी का डेटा आना था, उसमें भी देखिएगा एस्टिमेशन थी माइनस वन परसेंट की और वो माइनस फोर परसेंट आया है। तो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ और अगर आप देखेंगे अदर पर्टिकुलर देखिएगा कंजम्पशन, डिमांड और देखिएगा जो पर्टिकुलर अनएम्प्लॉयमेंट है उनको देखते हुए इन इंडिकेटर्स में काफ़ी बड़ी कमी आई है, जिस कारण से आपको जो डेटा है वो कम होते हुए देखने को मिल रहा है और सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है। इसके बाद देखिएगा ये तो पर्टिकुलर अपडेट है, ये बहुत ही अच्छी अपडेट है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आरबीआई ने देखेगा डॉलर को देखेगा और ज़्यादा प्रेशर में लेने के लिए और अपनी करेंसी को डिफेंड करने के लिए जो सेलिंग करी है वो 33 बिलियन डॉलर की करी है अप्रैल से सितंबर के बीच में। तो लगातार रुपए की वोलेटिलिटी को रोकने के लिए अगर आप देखेंगे तो आरबीआई लगातार कोशिश कर रहा है ताकि अपनी करेंसी के डेप्रिसिएशन को रोका जा सके, which is already good for the capital market. Second thing क्या है कि इसके साथ ही साथ अगर आप चेक करेंगे तो अपनी करेंसी को मजबूत करने के लिए लगातार प्रयास करते रहना और डॉलर को प्रेशर में लाते रहना, ये आरबीआई पूरी तरीके से लगा हुआ है। और अगर आप देखेंगे इसके बेसिस पे इतना प्रेशर बनने के बाद अगर आप देखेंगे तो जो पर्टिकुलर डॉलर इंडेक्स है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सिचुएशन में आ चुका है और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो उसी का पर्टिकुलर पॉजिटिव इम्पैक्ट आपको stock market में भी देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पे आरबीआई भी लगातार डॉलर को प्रेशर करने में लगा हुआ है। और उसके बाद देखिएगा जो बची कसर थी वो था सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा, जो हम लोग 6.4% एक्सपेक्ट कर रहे थे या फिर 6.1% एक्सपेक्ट कर रहे थे, उससे देखिएगा जस्ट देखिएगा अमेजिंग नंबर आ चुके हैं और जस्ट देखिएगा अनप्रेडिक्टेबल नंबर आ चुके हैं मार्केट के लिए, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो कॉशियस रहिएगा क्योंकि बहुत सारी अपडेट आनी है, फर्दर प्रोग्रेस भी हमको आपको बताएंगे। अभी अमेरिका की तरफ से भी देखिएगा काफ़ी बड़ी अपडेट आनी है, तो सब कुछ फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.